हमने लास्ट चो भी स्टॉप किया था लास्ट लेक्षर पर किस तरह से करते हैं ठीक है तो टेबल क्रियेट करने के लिए जो आपके पास कमांड है वो है कि किरियेट टेबल टेबल का नाम फिर ब्राउंड ब्रेकेट्स आएंगी और उसमें आप पहले अपना कॉलम का नाम वर उसकी डेटर टाइप लिखो अपिर कॉमा और फिर कॉलम का नेक्स्ट कॉलम का नाम फिर कॉमा Как यप थर्ड कॉलम का नाम और फिर आगे टेख्स्ट किया जाते हो एक यह इंटेजर लिग दी यह साथ पेस थे नहीं यह क्योंकि आपकी एसा कॉलम है जिसके थू हम सारी करेंगे मैं रोल नमबर कुणंगी वान तो मुझे बता होगा यह वाली यह वाली इस तुरेंट अधिक्ट तो ऑटो इंक्रिमेंट आपके लिए ऑपिशनल है अगर आप चाते हो कि आपकी चीज़े हुद बहुद ही और नेक्स पे जाती जाएं ठीक है तो फिर आप ऑटो इंक्रिमेंट करोगे ठीक है फुल टेक्स्ट जो है बिसिकली वो बता रहा है कि जो टेक्स्ट है फुल नेम और वह सकता आचक्थल नाम जुटयर्था है यह नाम डब जरूरी है नेक्स्क्क आपके पास इमेल है इमेल वह में ठीक है आप डैक्स पॉर्मट में लिखता चाहते है लिखतो और अपनी देना चाहते है तो मत दो आप्शनल है नॉट नल इसको नल चोर सकते हो चीक है यू में फाइंद इच है लिफ़फुल घ्रीट कंपाइन क्लास नोन अस contract class which explicitly specify the layout of your schema in systematic and self-documenting way. अच्छा, अब आपको इसके बार जो ज़रूरत पड़ेगी वो पड़ेगी contract class की. contract class बनाना जो है वो option है, हम next जो वीडियोस में contract class बनाना सुखेंगे.